तो अंधेरे में सबसे ज़्यादा काम आने वाला चीज़ जो कि है एलईडी बल्ब, जिसका आविष्कार महान साइंटिस्ट थॉमस एल्वा एडिसन ने सन अठारह में किया था, रात के अंधेरे को हटाकर उजाला लाने के लिए। तब से अब तक बल्ब में बहुत सारे मॉडिफिकेशन किए गए और उसे बहुत छोटा और एडवांस बना दिया गया है, जिसे हम एलईडी कहते हैं। और आजकल के सभी बल्ब्स में सिर्फ एलईडी का यूज़ किया जाता है, मगर सिर्फ बल्ब्स में ही नहीं, यहाँ तक सभी स्क्रीन्स, स्ट्रिप लाइट्स और बहुत सारे डिवाइसेस में भी एलईडी का यूज़ किया जाता है। तो आज हम जानने वाले हैं कि एलईडी आखिर वर्क कैसे करता है, और यही जानने के लिए तो आप भी इस वीडियो में आए हैं। तो स्वागत है आपका हमारे चैनल में। एलईडी यानी light emitting diode, जिसका काम है लाइट को एमिट करना। आसान भाषा में एक ऐसा डायोड जो प्रकाश को निकालता है उसे एलईडी कहते हैं। तो अब देखते हैं कि एलईडी काम कैसे करता है। ये एक ऐसे प्रिंसिपल पे वर्क करता है जिसका नाम है इलेक्ट्रोलुमिनेसेंस, यानी electro plus lumen plus essence. LED एक प्रकार का प्लेट होता है जो कि दो पार्ट से बना होता है, जिसमें पहला पार्ट को पॉजिटिव टाइप और दूसरे पार्ट को निगेटिव टाइप कहा जाता है। पहले पार्ट में होल बने होते हैं और दूसरा यानी नेगेटिव पार्ट में फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। ये दोनों पार्ट को पीएन जंक्शन यानी बीच का पार्ट डिवाइड किए रहता है। जब पॉजिटिव टर्मिनल को पी टाइप से और नेगेटिव टर्मिनल को एन टाइप से कनेक्ट कर दिया जाता है तो ये करंट के पास होते ही होल्स पीएन जंक्शन बैरियर को क्रॉस कर एन टाइप में जाने लगता है और फ्री इलेक्ट्रॉन्स पी टाइप में जाने लगते हैं। आसान भाषा में दोनों अपने प्लेस को एक्सचेंज करने लगते हैं और इसी बीच वो दोनों एक दूसरे से रिकम्बाइंड यानी एक दूसरे से फ्यूज्ड होने लगते हैं। और इससे जो एनर्जी लाइट के रूप में निकलती है उसे साइंटिफिक लैंग्वेज में फोटोन कहा जाता है। याद रहे, फोटो नहीं, photon, P H O T O N. आशा है कि आपको वर्किंग ऑफ एलईडी क्लियरली पता चल गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो like, share, comment and subscribe के जरिए आप हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।